हेलो एवरीवन, दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करेंगे फ्यू BHAGYA STOCKS के बारे में। हम क्यों BHAGYA STOCKS क्यों बोल रहे हैं? बहुत नंबर ऑफ stocks हैं जिन्होंने पिछले फ्यू, एक छोटे टाइम पीरियड के अंदर जो है आ, बहुत सारे लोगों का भाग्य चेंज कर दिया है। मल्टीपल stocks हो चुके हैं, सौ सौ रुपये के स्टॉक जो है पंद्रह सौ रुपये, पाँच सौ, छः सौ, आठ सौ रुपये घूम रहे हैं, पाँच पाँच रुपये के स्टॉक पचास पचास रुपये में ट्रेड कर रहे हैं। So it it is the completely unbelievable wave basically, जो किसी ने नहीं सोचा था मार्केट में वो चीज़ हो रही है। तो आज हम बात करेंगे पांच stocks के बारे में जो कि बहुत ही बढ़िया तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं। और सबसे बड़ी बात है, हम इन stocks को तब आपके सामने नहीं लेके आए जब वो बहुत ऊंचाई पे जा चुके हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। ये stocks अभी चलना शुरू हुए हैं, इनमें ब्रेकआउट्स देखने, देखने को मिले हैं। ब्रेकआउट्स का मतलब क्या है कि <clears throat> देयर कुड बी पॉसिबिलिटी कि अगर वो ब्रेकआउट कामयाब रहा, डायरेक्शन पकड़ के रखी स्टॉक ने, तो वहाँ से आपको आठ दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट का रिटर्न कहीं नहीं गया। बहुत चांसेस है कि आपको वहाँ पे बहुत ही अच्छा रिटर्न स्टॉक में देखने को मिले। तो भेल के बारे में बात करेंगे, भारत हैवी इलेक्ट्रिक लिमिटेड और BEL Bharat electronic limited, Ircon international, IRFC, Indian railway finance corporation, Laurus labs के बारे में बात करेंगे। पांच stocks हमने चुने हैं स्टडी करके। नाउ चलिए अब बात करते हैं भेल के बारे में। भेल एक लंबे टाइम पीरियड तक आप यहाँ पे देख सकते हैं भेल का stocks जो है वो किस तरीके से, अगर बात करें हम तो एक चैनल में काम किया स्टॉक ने, राइट। अभी ये स्टॉक जो है आप देख सकते हैं किस तरीके से अभी इसने अपना पिछला स्विंग हाई ब्रेक कर दिया यहाँ पे। तो स्विंग हाई ब्रेक करने से क्या पता लगता है अपने को? अपने को ये पता लगता है स्विंग हाई, पिछला स्विंग हाई ब्रेक करने का, ब्रेक करने से कि इस स्टॉक में अब अगर ये stock next day gap up opening करता है, यानी कि करीबन यहाँ के आसपास खुलता है, तो ये स्टॉक बहुत ही बढ़िया मोमेंटम दे सकता है आपको कुछ इस तरीके से मार्केट में देखने को मिले। सो, इसीलिए इस स्टॉक को हमने BHAGYA STOCKS का नाम दिया और इसको BHAGYA STOCKS में शामिल किया है। सो, दोस्तों, भारत हैवी इलेक्ट्रिक लिमिटेड अपना स्विंग हाई ब्रेक कर चुका है, तीन सौ अट्ठाईस रुपये पैंतीस पैसे के पास आज क्लोजिंग दिया स्टॉक ने। तो और पिछला अगर स्विंग हाई आप देखें तो पिछला स्विंग हाई था तीन सौ इक्कीस रुपये के पास, तो करीबन दो परसेंट बाज़ार वहाँ से ऊपर क्लोज हुआ है। बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी हो सकती है इस स्टॉक के अंदर। अगर ये स्टॉक कल भी गैप अप खुलता है तो एक और अच्छा राइड ये ऊपर की तरफ स्टॉक दे सकता है। आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं हम लोग इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉरपोरेशन के बारे में। देखिए, एक ही स्विंग को बाज़ार ने कितनी बार रीटेस्ट किया।
तो एक ही स्विंग को बाज़ार ने दो बार रीटेस्ट किया, हम यहाँ पे देख पा रहे हैं, राइट। इवन मैं कहूँगा तीन बार रीटेस्ट किया। देखिए कहाँ कहाँ रीटेस्ट किया, ये देखिए ध्यान से, मैं वहाँ पे मार्क लगा दे रहा हूँ, एक सौ नब्बे रुपये का भाव, राइट, फिर एक सौ नब्बे रुपये का भाव करीबन करीबन, फिर उसके बाद यहाँ पे भी मार्केट करीबन यहीं, और अब मार्केट जाके जो है वो बहुत ही शानदार यानी कि दो सौ दो रुपये में क्लोज़ किया है बाज़ार ने। तो पिछला स्विंग जो है उसके ऊपर मार्केट क्लोज़ हुआ, हाई ब्रेक ब्रेकआउट दिया। तो बहुत ही बढ़िया ये स्टॉक दिखाई दे रहा है आने वाले दिनों के लिए कि ये स्टॉक कुछ अलग तरीके से कुछ कमाल कर सकता है और एक बढ़िया रिटर्न की उम्मीद इस स्टॉक से की जा सकती है, राइट। सो नेक्स्ट स्टॉक पे चलते हैं। अब हम बात करेंगे इरकॉन इंटरनेशनल के बारे में। दोस्तों इस इरकॉन इंटरनेशनल का अगर आप देखें पिछला स्विंग हाई जो था वो दो सौ चौहत्तर रुपये के पास, और ये स्टॉक यहीं पे काफ़ी दिन तक इसने ट्रेडिंग करवाया। आप देख सकते हैं यहाँ पे करीबन ये डाउन साइड पे इसका सपोर्ट था और ये रेजिस्टेंस थी। अभी इस स्टॉक ने रेजिस्टेंस को बहुत ही बढ़िया तरीके से ब्रेकआउट दिया, इसमें कोई डाउट नहीं है। अभी गाड़ी छूटी नहीं है पैसा कमाने की, अभी जो है मोमेंटम देखने को और बढ़िया तरीका भी और बढ़िया तरीके से भी मिल सकता है और गुंजाइश है अभी स्टॉक के अंदर। तो एक कंडीशन अप्लाई कर लीजिए, अगर कल ये स्टॉक फिर से गैप अप खुलता है तो एक और राइट देगा, चाहे वो फर्स्ट राउंड में दे। आज देखिए स्टॉक ने तीन सौ बारह रुपये से तीन सौ ग्यारह रुपये से करीबन तीन सौ चौंतीस यानी कि तीस रुपये यानी कि दस परसेंट की रिटर्न दिखाई है स्टॉक ने आज सिंगल डे में दस परसेंट, ये देखिए, राइट। आ, तो करीबन सात परसेंट की, सॉरी सात परसेंट का रिटर्न स्टॉक ने एक सिंगल डे में दिखाया मार्केट में। चलिए गुड है। तो इरकॉन इंटरनेशनल और भेल पे हमने बात करी। अब हम बात करते हैं आईआरएफसी। अच्छा, आईआरएफसी भी हमने ऑलरेडी कवर कर लिया, राइट। तो अब हम बात करेंगे बेल के बारे में, भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड। तो ये स्टॉक तीन सौ चौंतीस रुपये साठ पैसे के पास आज इसने क्लोजिंग दिया। करीबन करीबन ये, ये स्टॉक भेल से बहुत ही ज़्यादा मिलता जुलता है। आप देख सकते हैं दोनों जो है एक दूसरे के पीयर्स हैं, राइट, कंपटीटर हैं। So now the point is, अभी इस स्टॉक में क्या गुंजाइश है। देखिए बहुत ही बढ़िया अप ट्रेंड दिया स्टॉक ने, उसके बाद जो है मार्केट आप यहाँ पे देख सकते हैं जो पिछला स्विंग था उसको मार्केट ने ब्यूटीफुली ब्रेक की कर दिया है, ऑलरेडी कर दिया है, राइट। तो ब्यूटीफुली ब्रेक करने के बाद अब गुंजाइश है स्टॉक में एक और नई ऊंचाई छूने के लिए, राइट।
इसको हम लोग थोड़ा सा रब कर देते हैं फिर से इसको। तो <clears throat> एक और गुंजाइश है, अगर ये स्टॉक कल अपनी क्लोजिंग से ऊपर की तरफ खुलता है, कहीं पे भी गैप अप दे या यहाँ दे दे आपके साथ, है ना। सो द पॉइंट इज़ कि वो ट्रेंड कंटिन्यू रह सकता है और कल फिर एक और राइट देखने को मिल सकती है बी ई एल के अंदर। B E L, it's not BHEL, it's B E L, Bharat electronic limited. So आज इस स्टॉक की बात करें तीन सौ पच्चीस रुपये से तीन सौ पैंतालीस छियालीस रुपये का, अ, जो है तीन सौ पैंतीस रुपये तक का घर स्टॉक ने बनाया, यानी कि तीन परसेंट का रिटर्न दिया हंसते हंसते, कोई दिक्कत परेशानी नहीं हुई। आप चार्ट भी देख सकते हैं, बहुत ही ब्यूटीफुली इसने चार्ट ने काम किया। सारा देखिए, सारा दिन जो है वो यहाँ पे इसने, अ, जो, अ, सपोर्ट जोन था वहाँ से इसने रिकवरी दिया और बहुत ही बढ़िया रिकवरी दिया, शानदार रिकवरी। सो दोस्तों आज हमने पांच stocks कवर किए। देखिए दोबारा से एक बार रीड आउट कर लेता, कोई रह ना गया हो। यस, तो सभी stocks के बारे में हमने डिस्कशन की। लॉ, आ, हमने बात किया भारत, आ, इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड के बारे में, इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉरपोरेशन के बारे में, भेल भारत हैवी इलेक्ट्रिक लिमिटेड के बारे में, आईआरसीटीसी की भी, आ, इरकॉन इंटरनेशनल की भी हमने बात की, और इन-, इरकॉन इंटरनेशनल के बाद हमने बात की, आ, जस्ट वेट, यस, तो हमने बात की लॉरस, लॉरस लैब्स के बारे में, राइट। तो लॉरस लैब का चार्ट भी हमने यहाँ पे वॉच आउट किया। फिर से एक बार देख लेते हैं, लॉरस लैब्स ने ये अपना पिछला हाई बनाया हुआ था, right. So, uh, this, this could be the opportunity period for buyers. देखिए किस तरीके से इसने जो है एक ही रेंज में काम किया। तो ये stocks दोस्तों फाइव stocks नज़र बना के रखिए, अपनी बुक में नोट कर लीजिए और इनका एक अलर्ट सेट कर लीजिए। इनमें से कोई भी स्टॉक अगर आपको कल के ट्रेडिंग सेशन में ऊपर खुलता हुआ नज़र आता है तो वो आपके लिए BHAGYA STOCKS हो सकता है। सो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर से आपके साथ few number of quality stocks जो है हम लोग बात करेंगे BHAGYA STOCKS के बारे में। Thank you so much. Keep learning, keep watching my videos and keep sharing.